Hello friend, welcome back to my channel beauty with Rashmi. तो आज मैं आपको साड़ी ड्रैपिंग सिखाऊंगी, वो भी कॉटन की साड़ी में। ये प्योर cotten saree है और बहुत ही प्रिटी साड़ी है ये। जो लोग जॉब करने जाते हैं उन वो कॉटन की साड़ी अधिकतर वेयर करते हैं समर सीजन में, तो ये वीडियो उनके लिए भी है और आपको अगर पसंद है देखना तो आपके लिए भी है। कॉटन की साड़ी एकदम से अच्छे से नहीं बनती है। बहुत सारे लोगों का कहना है कि हम मोटे हैं तो हम पे बहुत फूली फूली लगेगी, ऐसा कुछ भी नहीं है। कॉटन की साड़ी को भी अगर आप अच्छे से वेयर करोगे टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ में तो आपकी साड़ी बहुत नीटली टकिंग होगी। तो यहाँ पे करना क्या है, जो बेसिक टकिंग होती है वो टाइटली आपको लगा लेनी है और उसके बाद में जो ये साड़ी होती है उसमें हम सबसे पहले अपनी प्लीट्स बनाएंगे। जो नीचे की प्लीट्स होती है तो हमने यहाँ पे इस तरीके से करके और इसको इस तरीके से टकिंग कर दी है पहली प्लीट्स कर। अब इसके बाद में हम अपना पल्लू बनाएंगे। तो बस पल्लू बनाने के लिए हमें नॉर्मली इस तरीके से पीछे से लेके आना है अपना पल्लू और ऐसे रफली इसको प्लीट्स बना के और कंधे पे मेज़र कर लेना है कि हमें कितना रखना है। देखो जब हम कॉटन की साड़ी पहनते हैं तो उसका थोड़ा पल्लू नीचा होता है तो और भी ज़्यादा हमारी हाइट अच्छी से विजुअल होती है, तो इसलिए थोड़ा पल्लू जो है घुटने से नीचे ही रखो जिससे आपकी हाइट, पर्सनालिटी और स्लिम लुक आपको मिल सके। तो यहाँ पे बस करना क्या है कि अभी जो प्लेट्स बनानी थी वही हमने इस तरीके से दोबारा से बनाई है और उसी को मेज़र करते हुए नीचे तक आना है और नीचे से प्लीट्स बनानी है। देखो फॉल ज़रूर लगा होना चाहिए साड़ी में, ये पहली ट्रिक होती है। अगर आपको साड़ी अच्छे से अपनी टक करके रखनी है तो आपको फॉल ज़रूर लगी होनी चाहिए। तो यहाँ पे सारी प्लीट्स हमने बहुत अच्छे तरीके से ऐसे कर लिया और पता है पैरों के नीचे इस तरीके से स्लीपर निकाल के पैरों के नीचे हमको इसको लगाना है और इसके बाद में जो पहली प्लीट्स है उसी को हम पकड़ेंगे और ये जो प्लीट्स है नीचे से ऊपर तक जा रही है इसी को आ, मतलब फॉलो करते हुए और सारी प्लीट्स यहाँ पे बना देनी है। इस तरीके से जब भी आप कॉटन की प्लीट्स बनाओगे कॉटन की साड़ी में तो आपकी प्लीट्स एकदम बन जाएंगी बिना किसी आ, मतलब आयरन भी नहीं करना पड़ेगा आपको, कुछ भी नहीं आपको यूज़ करना पड़ेगा और आपकी प्लीट्स बहुत ज़्यादा नीटली बनेंगी। आप देखिएगा, देखो साड़ी जो है वो हमारा इंडियन कल्चर है, इंडियन पहनावा है और हम सभी लोग उसको पसंद करते हैं, ज़्यादातर लोग, अब तो वेस्टर्न लोग भी पसंद करते हैं साड़ी को। तो साड़ी को पहनना हर लेडी को आना चाहिए। अगर आप पहनते रहोगे साड़ी तो आपको बहुत ही ज़्यादा सुंदर आप दिखोगे। तो यहाँ पे क्या करना है, जो प्लीट्स थी उनको मैनेज किया है मैंने दोनों तरफ से और <clears throat> जो हमारी प्लीट्स हैं उनको जो पीछे की प्लीट्स होती है उनको हाफ इंच ऊपर और आगे की प्लीट्स को हाफ इंच नीचे करके रखना होता है। और इस तरीके से जो ये वाला पार्ट दिखा रही हूँ मैं, इस तरीके से इसको साथ में नहीं लेना है, इसको ऐसे नीचे की साइड में छोड़ देना है और उसके बाद में इस साड़ी को टकिंग कर देना है। और अब जो साड़ी टकिंग हो गई तो यहाँ से देखिएगा लूज है फैब्रिक, तो इसी लूज फैब्रिक से हमें हाथ डालना है। और हाँ, ये चीज़ बहुत ध्यान रखिएगा कि जो ये लूज फैब्रिक से हाथ डालते हैं तो जो हम जो बेसिक टकिंग में एक पहले वो टक करते हैं नेबल से, तो वो वाले पार्ट के नीचे से हाथ नहीं डालना है, उसके ऊपर से हाथ डालना है। यानी जो हमारी प्लीट्स होती है ना, तो डायरेक्ट जो प्लीट्स का फैब्रिक होता है उसके नीचे से हाथ डालना होता है, जिससे आपको ये वाला फैब्रिक बड़ी आसानी से मिल जाता है। जो हम कमर फिटिंग के लिए फैब्रिक रखते हैं वो फैब्रिक आसानी से आपको मिल जाएगा। तो बस यही करना है, आप जब प्लीट्स अंदर टकिंग करते हो तो उसका फैब्रिक नीचे कर देना चाहिए, जो कमर प्लीट्स वाला है। अगर वो भी आप उसी के साथ में टक कर लोगे तो वो वाला फिर कभी भी नहीं खींचेगा आपका। तो आपको देख सकते हो अभी मैं इसको टकिंग नहीं करूंगी, फिटिंग नहीं करूंगी, उससे पहले मैं अपना पल्लू बनाऊंगी, क्योंकि पल्लू बनाने के बाद में जो एक्स्ट्रा फैब्रिक रह जाएगा उसको हम कमर की फिटिंग में फिट कर देंगे, तो हमारी साड़ी बहुत ही नीट एंड क्लीन हो जाएगी। अगर आप थोड़े से ठीक ठाक हो, थोड़े खाते पीते घर के हो, तो बस इतना ही करना है आपको कि आपको प्लीट्स थोड़ी सी पतली बनानी है, जिससे आप स्लिम लुक ले सकते हो, स्लिम दिख सकते हो आप। तो बस पहले वाले जो ऊपर का बॉर्डर होता है वहाँ से हमें प्लीट्स बनानी होती है। तो जो ऊपर का बॉर्डर होता है वो ऐसे सीधा जाता है बाहर की तरफ, और अंदर का बॉर्डर हमेशा अंदर की साइड में आना चाहिए, यानी हमारे शोल्डर की तरफ आना चाहिए, जिससे हमारी प्लीट्स अच्छे से बन जाएंगी और हमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। पल्लू हमारा बहुत अच्छे से आ जाएगा निकल के। अगर हम सर पे भी पल्लू रखना चाहेंगे तो बड़े आराम से मिल जाएगा सर पे रखने के लिए। तो यही सारी ट्रिक्स होती हैं। और इस तरीके से देखिएगा, मैंने थोड़ा सा ऐसे रब कर दिया है अपनी बैली से, जिससे ये इतना ही ऐसे प्रेस हो गई है और ये ऐसे प्रेस जैसा दिखेगा ना, तो ये बहुत अच्छी आपकी साड़ी टकिंग हो जाएगी। और मेरी वीडियो आप लोग कहाँ से देखते हो ये ज़रूर कमेंट किया करो, मुझे भी जानना है कि आपकी सिटी का नाम क्या है और मुझे आप कौन-कौन सी सिटी से देखते हो। मेरी वीडियो पसंद आती है तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल को, और हाँ, फैमिली एंड फ्रेंड के साथ में भी अपनी इस वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं आप। तो यहाँ पे अब ज़्यादा बातें तो मैं नहीं करूँगी, बस इतना ही बताऊँगी कि आपको आपने इस वीडियो देख लिया है, पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो बस देखिएगा यहाँ पे मेरी प्लीट्स बन के रेडी हो चुकी हैं और अब मैं इसको शोल्डर पे यानी टू फिंगर शोल्डर के नीचे इसको टकिंग कर दूंगी, जिससे पल्लू हमारा कभी भी बाहर की साइड में नहीं गिरेगा। तो अब क्या करना है, ये जो बॉर्डर है इसको मुझे टाइटली पीछे से लेके आना है, सेट करते हुए अपने बस्ट एरिया से। तो इसको लाके, और ये देखिएगा लूज है ना इतना फैब्रिक, तो यहाँ से जो लूज फैब्रिक रखा था हमने और प्लीट्स के बिल्कुल नीचे से हमें हाथ निकालना है। और अब हम इस वाले फैब्रिक को थोड़ा सा पकड़ेंगे और पकड़ के आगे की साइड में हल्के हल्के से इसको लेके आएंगे। मैं आपको बता रही हूँ कि अगर आप बहुत नीचे से हाथ डाल दोगे ना तो ये फैब्रिक कभी भी नहीं आता है खींच के। अगर आप जस्ट प्लीट्स के नीचे से हाथ डालोगे ना तो देखिएगा आपको प्लीट्स के जो प्लीट्स वाला जो फैब्रिक था उसके नीचे से डालोगे तो ये आ जाएगा निकल के। यही मैं आपको बता रही थी। ये वाली फिटिंग बहुत सारे लोगों को समझ में नहीं आती होगी। आई आई होप अब आपको समझ में आ गई होगी। तो यहाँ पे कुछ नहीं करना है, बस इस तरीके से देखिएगा जो हमारा लूज वाला फैब्रिक था ना उसको हमने यहाँ पे अच्छे से कर लिया है। आप यहाँ पे अच्छे से फिटेड करते हुए इस तरीके से साड़ी को थोड़ा नीचे की साइड में ऐसे पुश करते हुए जाना है, जिससे साड़ी की फिटिंग और कमर फिटिंग दोनों ही बहुत अच्छे से मिल जाए आपको। तो यहाँ पे बस क्या करना है, उसको थोड़ा सा ट्विस्ट करके हमने यहाँ पे कर दिया है। और अगर आपको लगता है वो निकल जाएगा तो यहाँ पे एक सेफ्टी पिन भी आप लगा सकते हो, या फिर जो यू पिन या एक्स पिन आती है वो भी आप लगा सकते हो। तो यहाँ पे मैंने कोई भी पिन नहीं डाली थी और ये बहुत अच्छे से बिल्कुल एकदम मैनेज हो गई थी मेरी साड़ी। और सच में यार बहुत ब्यूटीफुल साड़ी है ये, बहुत ब्यूटीफुल। और मैंने ये अपनी मम्मी को गिफ्ट की थी, पर मैंने ये साड़ी आपके लिए टकिंग करके दिखाई है कि कॉटन की साड़ी आप किस तरीके से ड्रैप कर सकते हो। कॉटन की साड़ी बहुत ही ब्यूटीफुली ड्रैप की जा सकती है। और हाँ, अगर आप स्कूल में टीचर हो, प्रिंसिपल हो या आप कोई और जॉब में हो तो इस तरीके की साड़ी आप ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा, बहुत ही प्यारी लगती है। तो देखिएगा मेरी साड़ी हो गई है कंप्लीट, और कैसी लगी है तो कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और प्लीज़ अगर आपका सपोर्ट रहेगा तो मैं भी थोड़ा आगे तक जाऊंगी। मैं भी एक यूट्यूब की फैमिली बनाना चाहती हूँ। देखो मोटा और पतला तो सब अपनी अपनी जगह होते हैं, और मैं तो बस ये जानती हूँ कि मैं एक इंसान हूँ और आप मुझे सिर्फ इंसान की नज़र से ही देखो। मैं भी कुछ करना चाहती हूँ, उसमें मेरा सपोर्ट कीजिएगा। तो चलिएगा, मिलते हैं, बाय बाय, टेक केयर।